नमस्कार दोस्तों तो किसी भी कंपनी पे देखिए, टाइम बुरा चल रहा है, स्टॉक्स में गिरावट आ रही है, किसी भी कंपनी के लिए सबसे बड़ी मुसीबत क्या आती है, उसकी डेप्ट। तो उनचास हज़ार करोड़ का डेप्ट है इस कंपनी पे। बट जो इसके फाइनेंशियल ऑफिसर हैं, chief financial officer PB Balaji, उसने बड़ा नाम किया है आज के दिन कि अगले आने वाले दो साल में वो करीबन करीबन बत्तीस हज़ार करोड़ का डेप्ट तो ख़त्म ही कर देंगे। तो वो क्यों कह रहे हैं, वो इतना कंफर्टेबल क्यों है ये कहते हुए? तो उन्होंने अपना बताया है, रीजंस भी बताए हैं। वो कह रहे हैं कि जीएलआर और इंडिया बिजनेस से नेक्स्ट दो ईयर में, मतलब दो ईयर की बात कर रहे हैं कि अगले दो साल में बत्तीस हज़ार करोड़ का तो वो कम से कम भी कर्जा उतारने वाले हैं इन दोनों बिजनेस बिजनेस से। तो बत्तीस हज़ार करोड़ को छोटा मोटा अमाउंट तो होता नहीं है, बत्तीस हज़ार करोड़ अगर वो चुका देते हैं इसमें से, और सात हज़ार करोड़ का वो कह रहे हैं कि एडजस्टमेंट है वो भी चुकाए जाएंगे, बट उसकी अभी श्योरिटी नहीं है। बत्तीस हज़ार करोड़ और सात हज़ार करोड़ अगर हम मान ले तो करीबन करीबन उनतालीस हज़ार करोड़ का कर्जा वो उतारने वाले हैं आने वाले दो साल के अंदर अंदर। तो कौन सा स्टॉक है ये, किसके हैं? टाटा मोटर्स के। टाटा मोटर्स के पीवी बालाजी एक्चुअली में सीएफओ है। तो उनतालीस हज़ार करोड़ का अगर कर्जा कोई उतारने वाला है, देखिए टाइम बुरा मैं वैसे ही कह रहा हूँ, स्टॉक में गिरावट भारी चल रही है, ऐसा नहीं है कि पीवी बालाजी के कहने से कुछ रुक जाएगा इस टाइम पे, बट उन्हें लगता है कि जेएलआर की वजह से जितना भी कर्जा हो रहा है वो सारा कर्जा अगले दो साल में वो चुका देंगे, ईजिली चुका देंगे। तो ये बड़ी स्टेटमेंट, कंपनी ऐसे स्टेटमेंट नहीं देती बिना सोचे समझे। चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, उन्हें तो फाइनेंस के बारे में सब कुछ पता है, वो ऐसी बातें कभी भी बिना सोचे समझे नहीं करते। देखिए अभी प्राइस कम हो सकता है, मैं कहता हूँ तीन सौ तीस भी जा सकता है, बीस भी जा सकता है, आपको कंपनी के बिजनेस पे भरोसा देना चाहिए। क्या इलेक्ट्रिक व्हीकल में कोई और ओवरकम कर पाएगा टाटा को? नहीं लगता, तो ध्यान रखिएगा। क्या आपको लगता है कि टाटा के और भी स्टॉक्स जितने भी हैं, टाटा मोटर्स मान लीजिए, TATA Power मान लीजिए, टाटा स्टील मान लीजिए, टाटा केमिकल्स मान लीजिए, और अगर मैं कहूँ टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स मान लीजिए, टाटा इन्वेस्टमेंट मान लीजिए, क्या इनको कोई मतलब गिर तो सकते ही हैं, टीसीएस गिर, गिरेंगे स्टॉक्स पर, उठेंगे भी उतनी ही तेजी से। अच्छे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कीजिए हमेशा।